हेलो गाइस, वेल्थ EXPRESS में आपका हार्दिक स्वागत है। गाइस, आज मैं आपके लिए तीन breakout स्टॉक लेके आया हूँ जो आप कल, कल यानी कि 14 सितंबर 2022 को वो लेवल के ऊपर जाते तो आप अच्छ-, उसमें अच्छी रैली दिखा सकते हैं। तो वो मैं आपको पूरा चार्ट एनालिसिस करके अभी बताऊंगा। तो उससे पहले कल का परफॉर्मेंस देख लेते हैं, यानी कि 13 सितंबर को जो स्टॉक दिए थे उसका परफॉर्मेंस देख लेते हैं, उसके बाद आगे बात करते हैं। तब देखो, पहला स्टॉक था BLS। BLS में क्या बोला था, कल का वीडियो रेगुलर जो लोग देखते हैं उनको पता ही होगा। ओपन प्राइस पे ही बाय बोला था, 254.45 पे ओपन हुआ था आज, और स्टॉक ने देखोगे तो 299 का हाई मारा था, यानी कि 15% का अप था, वो भी एक दिन में। तो आप रिटर्न कैलकुलेट कर सकते हो कि कितना रिटर्न आ सकता है। यहाँ पे देख सकते हो symmetrical triangle breakout and retest कल बोला था कल के वीडियो में, और यहाँ पे एग्जैक्ट बोला था कि स्टॉक में जब भी ऐसा पैटर्न होता है और रिटेस्ट करता है तो बहुत हाई चांस होता है कि स्टॉक कैसे ऊपर जाए। तो एक ही दिन में देखोगे तो कितनी बड़ी सी कैंडल बनाई, यानी कि 15% का रिटर्न वो भी एक ही दिन में। तो इस स्टॉक ने बहुत अच्छे से परफॉर्मेंस दिया। उसके बाद अपना दूसरा स्टॉक था स्टोव क्राफ्ट। स्टोव क्राफ्ट में क्या बोला था कि कंडीशनल बाइंग थी 726 के ऊपर बाई करना था, तो आज ओपन प्राइस कहाँ पे थी, 727 पे। तो अपना रूल्स क्या है कि जब भी बाइंग समझो कि कंडीशनल बाइंग 726 है, अगर 726 से 1% के ऊपर ओपन हो जाता है तो आप उसको अवॉइड भी कर सकते हो, या तो नीचे आने का वेट करते हो। अगर 1% की रेंज में ओपन होता है कहीं पे भी गैप अप तो आप बाई कर सकते हो। तो 727 पे बाइंग लेवल था, 725.75 अभी रनिंग चल रहा है, स्टॉप लॉस हुआ नहीं है, इसलिए यहाँ पे रनिंग लिखा है। 1 से 7 दिन में ये भी स्टॉक 1 से 7 नहीं, इसमें 1 से 3 दिन यानी कि 2 दिन में स्टॉक अपना जो टारगेट है वो अचीव कर सकता है। उसके बाद टीमकैन था, टीमकैन में क्या था, ओपन प्राइस पे ही बाय बोला था, यहाँ पे 3377 पे ओपन हुआ था, 3315 स्टॉप लॉस था। तो स्टॉक ओपन हुआ, उसके बाद स्टॉक में गिरावट आ गई थी, इसलिए स्टॉप लॉस ट्रिगर लिखा हुआ है यहाँ पे। और TNPL अपना इनवैलिड सेटअप था। इनवैलिड सेटअप कैसा होता है, अगर अपना बाइंग लेवल के जगह पहले नीचे का स्टॉप लॉस लेवल ट्रिगर हो जाता है और नीचे ट्रेड करता है तो वो अपने इनवैलिड सेटअप में काउंट करते हैं। तो TNPL अपना कॉल एक्टिव नहीं हुआ था, टीमकैन में स्टॉप लॉस ट्रिगर हो गया और BLS ने बहुत अच्छा रैली दिखाया। तो गाइज रिस्क रिवॉर्ड के हिसाब से देखोगे तो अपने मार्केट से पैसे कमा सकते हैं, क्योंकि उसके पीछे का लॉजिक क्या है कि जब अपने जाते हैं तो 1-2% में जाते हैं, लेकिन जब रिवॉर्ड आता है तो 5-10% का रिवॉर्ड आता है। तो रिस्क रिवॉर्ड में भी अच्छे से परफॉर्मेंस देते हैं स्टॉक। तो अभी अपने चलेंगे गाइज, आज दोपहर में मैंने एक लाइव ऑप्शन सेलिंग का स्ट्रेटजी डाला हुआ है। बहुत सारे लोग की कमेंट आई थी कि वीकली चार्ट के ऊपर कुछ ऑप्शन सेलिंग की स्ट्रेटजी बताइए। तो गाइज जो लोग को ऑप्शन सेलिंग का पता चलता है वो देख सकते हैं, अदरवाइज आप ये वीडियो को स्किप भी कर सकते हो, क्योंकि रेगुलर अपने जो वीडियो वो तो आते रहेंगे, लेकिन ये एक्स्ट्रा मैं इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि ये खुद मैं भी करता हूँ और मेरे को इसके बारे में अच्छा से नॉलेज है, इसीलिए आपके साथ शेयर करता हूँ। तो ये वीडियो मैंने डाला हुआ है। निफ्टी में बहुत बड़ी रेंज है, यानी कि 1200 पॉइंट की रेंज में अगर निफ्टी रहती है आने वाले 1 से 7 दिन में, तो आपको बहुत अच्छा प्रॉफिट हो सकता है। और ऐसी स्ट्रेटजी बहुत कम होती है, नॉर्मली होती है, लेकिन आपको क्या करना है, वो लेवल आना चाहिए कि कहाँ पे आपको स्ट्रेटजी डेवलप करनी है, यानी कि डिप्लॉय करनी है। तो बहुत अच्छी स्ट्रेटजी है, 1200 पॉइंट की रेंज में, यानी कि 5 या 10 परसेंट मतलब हो पैसे जाने का चांस, 90 परसेंट पैसे आने के चांस है। तो बहुत हाई चांस है कि ये इसमें से आप पैसे कमा सको। तो जाके पूरा वीडियो देखोगे आपको समझ में आ जाएगा। तो अभी अपने चलेंगे स्टॉक के बारे में जो कल यानी कि 14 सितंबर को अच्छी रैली दिखा सकते हैं। उसमें पहला स्टॉक का नाम रहेगा TATAPOWER. TATAPOWER daily chart के ऊपर अपने क्या करेंगे, एनालिसिस करेंगे। आपको ध्यान से देखना है कि अपने प्योरली price action के हिसाब से इसमें एंट्री करेंगे। तो स्टॉक का नाम यहाँ पे देख सकते हो, TATAPOWER स्टॉक का नाम है। डेली चार्ट के ऊपर एनालिसिस करेंगे तो बाय करने का रीजन क्या है, रेसिस्टेंस बिकम सपोर्ट। आपको पता है ये सेटअप सबसे ज़्यादा अपने यूज़ करते हैं, बहुत अच्छे से काम भी करता है। तो स्टॉक यहाँ पे देखोगे तो क्या कर रहा था, सपोर्ट ले रहा था, ऊपर गया, फिर बार बार यानी कि कंसोलिडेट भी बोल सकते थे। उसके बाद breakout देके ऊपर गया, जैसे ऊपर गया तो उसके बाद क्या किया, स्टॉक ने नीचे आया लेकिन सपोर्ट लिया, फिर से नीचे आया सपोर्ट लिया, और एक दिन उसका सपोर्ट यहाँ पे सीधा क्या हो गया, ब्रेकडाउन हो गया। यानी कि ये उसका पहले सपोर्ट एरिया था, अभी वो क्या करेगा, रिजेक्शन का काम करेगा। यहाँ से स्टॉक रिजेक्शन मारा, यहाँ से स्टॉक रिजेक्शन मारा। तो गाइज देखो, कोई भी स्टॉक का उसका पर्टिकुलर रेंज होता है, कोई प्राइस नहीं होता कि हंड्रेड या एक सौ एक ऐसा रेंज, थोड़ी रेंज होती है, उसमें से स्टॉक रिवर्स मारते हैं। तो एक्यूरेट आपको इसमें लेना नहीं, इसलिए ये रेंज बनी है। ये स्टॉक की क्या है, सप्लाई जोन बोल सकते हैं। देखो ऊपर गया नीचे आया, फिर से ऊपर गया नीचे आया, फिर से ऊपर गया नीचे आया। फाइनली यहाँ पे देखोगे तो वॉल्यूम के साथ स्टॉक ने क्या किया, breakout दिया। breakout देने के बाद अच्छे से ऊपर क्लोज भी दिया, यानी आप मान सकते हो कि उसका जो भी रिजेक्शन था वो अभी खत्म हो गया। अभी जो रिजेक्शन पहले था वो क्या करेगा, स्टॉक यहाँ पे डिमांड जोन का काम करेगा। तो यहाँ पे देखोगे तो स्टॉक नीचे आया, यानी कि रिटेस्ट करने नीचे आया। और नीचे से भी आप देखोगे तो स्टॉक ट्रेंड लाइन को भी फॉलो कर रहा है। यहाँ पे सपोर्ट लिया, यहाँ पे भी सपोर्ट लिया, और स्टॉक ने यहाँ पे एग्जैक्ट ट्रेंड लाइन के सपोर्ट के आसपास क्लोज दिया। तो आपको सीएमपी पे तुरंत बाय करना है, सीएमपी पे तुरंत बाय नहीं करना, क्योंकि अपने क्या करते हैं, एक्यूरेसी बढ़ाने के लिए कंफर्मेशन का वेट करते हैं, उसके बाद ही बाय करते हैं। तो आपको बाय कब करना है, तो जैसे ये रिटेस्ट कैंडल आप बोल सकते हो, रिटेस्ट कैंडल का हाई कल अगर ब्रेक ब्रेक होता है और ऐसे ग्रीन कैंडल बनती है तो स्टॉक में फिर से अच्छी रैली ऊपर की साइड आ सकती है, तभी आपको बाय करना रहेगा। सीएमपी पे तुरंत बाय करोगे तो रिस्क रिवॉर्ड भी मे भी ऐसा जरूरी नहीं कि रिटेस्ट किया तो ऊपर ही जाएगा, यहाँ से बैक टू बैक स्टॉक नीचे भी गिर सकता है। इसीलिए आपको क्या करना है, वेट एंड वॉच करना है। अगर ये लेवल क्रॉस करेगा तभी आपका कंफर्मेशन हो जाएगा कि रिटेस्ट डन हो चुका है, स्टॉक ऊपर जाने के लिए रेडी है। तो TATAPOWER का अभी सीएमपी कितना है, 241.5 पैसा है, तो अभी बाय नहीं करना, 245 के ऊपर ही बाय करना है। और 239 का क्या लगाना है, स्टॉप लॉस लगाना है। उसके लिए रूल्स क्या है, 245 का लेवल पहले आना चाहिए तभी आप स्टॉप लॉस लगाओगे। अगर कल समझो कि 239 के नीचे पहले ट्रेड करना चालू करता है, जैसे कि आप TNPL में हुआ था, तो वो क्या हो जाएगा, अपना इनवैलिड सेटअप हो जाएगा, फिर आपको इसको स्टॉक को वॉच लिस्ट में से हटा देना है।
तो टारगेट कितना रहेगा? 255 अगर कॉल एक्टिव होता है तो 260 का लेवल एक से सात दिन में स्टॉक दिखा सकता है। तो ये पहला स्टॉक होगा TATAPOWER जो आपको कल बाय करना है, लेकिन कंडीशनल बाइंग करना है वो भी ध्यान में रखना है। <clears throat> अभी मैं आपको दूसरा स्टॉक बताऊंगा जिसका नाम है GODREJCP। GODREJCP भी प्योरली डेली चार्ट के ऊपर अपने price action के हिसाब से इसको बाय करने का ट्राई करेंगे। तो यहाँ पे स्टॉक का नाम देख सकते हो GODREJCP स्टॉक का नाम है। डेली चार्ट के ऊपर एनालिसिस करेंगे। पैटर्न कौन सा है? Ascending triangle breakout and retest. जैसे कि कल बीएलएस में क्या सा था, symmetrical triangle breakout and retest था। इसमें कौन सा है? Ascending triangle breakout. Ascending triangle क्या होता है? स्टॉक कोई ऊपर से एक पर्टिकुलर लेवल से रिजेक्शन बार बार मारता है। तो यहाँ से देखोगे तो स्टॉक ऊपर गया नीचे आया, फिर से ऊपर गया नीचे आया, फिर से ऊपर गया नीचे आया, यानी कि ऊपर की लाइन उसकी फिक्स है कि यहाँ से रिजेक्शन मारा है, लेकिन नीचे से वो क्या कर रहा है, धीरे धीरे ऊपर चढ़ रहा है। यानी कि देखोगे तो ट्रेंड लाइन का सपोर्ट ले रहा है, यहाँ पे सपोर्ट लिया, यहाँ पे इसकी रेंज देखोगे तो वाइड थी, उसके बाद यहाँ पे नैरो रेंज धीरे धीरे हो रही है क्योंकि वो ट्रेंड लाइन का सपोर्ट ले लेके थोड़ा हल्का हल्का ऊपर जा रहा है। और फाइनली स्टॉक ने क्या किया है, एक दिन उसका जो रेंज था वो ब्रेक करके ऊपर चला गया और यहाँ पे वॉल्यूम भी देखोगे तो अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ breakout दिया है। यानी कि आप बोल सकते हो इसको कि एक कैंडल क्या है, breakout कैंडल है और एसेंडिंग ट्रायंगल इसको बोलते हैं। जो ऐसा पैटर्न बनता है उसको कौन सा बोलते हैं, एसेंडिंग ट्रायंगल बोलते हैं। तो उसके ऊपर क्लोज दिया, क्लोज दिया और दूसरे दिन ही उसने क्या किया, स्टॉक ने रिटेस्ट कर लिया। देखोगे तो ये रिटेस्ट कैंडल हो गई क्योंकि breakout दिया और रिटेस्ट का कहाँ पे करता है, उसका जो पहले सप्लाई जोन था यहाँ पे उसने रिटेस्ट किया। तो अभी रिटेस्ट कैंडल तो कर दिया, लेकिन आपको बाय कब करना है, रिटेस्ट कैंडल के हाई के ऊपर बाय करना है। तो ये, ये लाइन ऐसे आपको ड्रॉ करके रखनी है, जिस दिन वो हाई ब्रेक होता है वहाँ पे आप बाय पोजीशन बना सकते हो। तो ये प्रीवियस दिन डे देखोगे तो उसने क्या किया था, ग्रीन कैंडल ऊपर हाई गया था और नीचे क्लोज दिया था, यानी कि लॉजिकली कॉल आपका ऑलरेडी एक्टिव हो चुका है। कॉल एक्टिव होता है तो स्टॉप लॉस कौन सा लगाओगे, रिटेस्ट कैंडल का लो हो जाएगा, वो आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा। तो अभी आपको बाय कब करना है, तो अभी कॉल ऑलरेडी एक्टिव है, लेकिन आज देखोगे तो स्टॉक रेड कैंडल बना है, यानी कि बहुत हाई चांस है कि आपको कम रिस्क में अच्छा स्टॉक मिल रहा है। नॉर्मल उसका बाइंग लेवल ए आता है, ए वाला, लेकिन आपको सस्ते में स्टॉक मिल रहा है तो ऐसे स्टॉक को आपको मिस नहीं करना चाहिए। अगर इनके स्टॉक कल नीचे भी आता है समझो, तो भी उसको यहाँ पे देखो एक दिन यहाँ पे टाइम लेगा और दूसरे दिन क्या करेगा वो यहाँ पे ट्रेंड लाइन का सपोर्ट लेगा और फिर से यहाँ से रिवर्स मार के ऊपर जाने के बहुत हाई चांस है, यानी कि गिरने के बहुत कम चांस है, ऊपर जाने के बहुत हाई चांस है। तो इस स्टॉक को आपको मिस नहीं करना चाहिए। स्टॉक का नाम है GODREJCP। अभी सीएमपी कितना है, नौ सौ बैतालीस पॉइंट पैंसठ पे क्लोज दिया है। आप यहाँ पे प्राइस पे मत देखो क्योंकि ये रात को बारह बजे के बाद चार्ट अपडेट होता है, तो यहाँ पे देख सकते हो उसका क्लोजिंग प्राइस नौ सौ बैतालीस पॉइंट पैंसठ है। बाय एट ओपन प्राइस, यानी कि कल ओपन प्राइस पे ही आपको इस स्टॉक को बाय करना है, जैसे कि आज बीएलएस में बोला था ऐसे ही।
जो भी ओपन प्राइस होगा वो अपने बाइंग लेवल हो जाएगा और स्टॉप लॉस लगाना है 920 का। एक्चुअली इसका स्टॉप लॉस आता है 926 का आता है, लेकिन मैंने आपको थोड़ा बफर दिया है क्योंकि वो ट्रेंड लाइन के सपोर्ट के आसपास से ऊपर जाने के बहुत हाई चांस हो जाते हैं। तो 920 में आपको स्टॉप लॉस लगाना है, टारगेट ऊपर 975 और 990 के टारगेट, वो भी टाइम एक से सात दिन में स्टॉक दिखा सकता है। तो GODREJCP क्या रहेगा, ओपन प्राइस पे कल बाय करना है, कंडीशनल बाइंग नहीं करना। अभी मैं आपको तीसरा और आखिरी स्टॉक बताऊंगा जो कल आप बाय कर सकते हो, TNPL। TNPL आपको पता होगा कल भी मैंने ट्रेड दिया था, लेकिन अपना क्या हो गया था, इनवैलिड सेटअप हो गया था। लेकिन ये स्टॉक मेरे को पूरे पूरा लग रहा है यहाँ से कि स्टॉक यहाँ से ये जो भी उसने ब्रेकडाउन दिया है, एक्चुअली ब्रेकडाउन नहीं हुआ, वो फॉल्स ब्रेकडाउन होके फिर से स्टॉक क्या करेगा, कल ऐसे बड़ी सी ग्रीन कैंडल बना के ऊपर जाने के बहुत हाई चांस हो जाएंगे और फिर से ट्रेंड लाइन के ऊपर ट्रेड करना चालू कर देगा। इसीलिए आपको इस स्टॉक को मिस नहीं करना चाहिए। ट्रेंड लाइन का सपोर्ट ही आप इसको मान सकते हो, क्योंकि आज देखो रिवर्सल कैंडल जैसा बना दिया है, इसको स्पिनिंग टॉप भी बोल सकते हो, स्पिनिंग बॉटम भी ऐसे, यानी कि यहाँ से स्टॉक ऊपर जाने के बहुत हाई चांस हो जाते हैं। तो आपको करना क्या है, सीएमपी कितना है, दो सौ इक्यावन पॉइंट एटी फाइव है, तो अभी सीएमपी पे बाय नहीं करना। बाय कब करना है, 256 के ऊपर। 256 यानी कि ये जो बैक टू बैक दो दिन से रिजेक्शन आ रहा है, अगर कल समझो कि इसके ऊपर जाना चालू कर देता है तो क्या हो जाएगा, ट्रेंड लाइन के सपोर्ट के ऊपर भी चला जाएगा और स्टॉक में फिर से अच्छी रैली दिखा सकता है। इसीलिए कंडीशनल बाइंग करनी है। स्टॉप लॉस लगाना है 246 का, टारगेट रहेगा दो सौ पैंसठ और 270 के टारगेट टाइम पीरियड रहेगा, एक से सात दिन में ये स्टॉक एल टारगेट दिखा सकता है। तो ये अपना तीसरा स्टॉक हो गया TNPL, जो आप कल बाय कर सकते हो, लेकिन कंडीशनल बाइंग रहेगी। तो गाइज मैंने आपको टोटल कितने स्टॉक बताए, तीन, तीन स्टॉक बताए। TATAPOWER जो आपको कंडीशनल बाइंग करनी है, दूसरा स्टॉक है GODREJCP जो कल ओपन प्राइस पे ही बाय करना है, और तीसरा स्टॉक है TNPL, वो भी आपको कंडीशनल बाइंग करनी है। अगर ये लेवल के नीचे पहले ट्रेड करता है 246 के नीचे तो इनवैलिड सेटअप में काउंट हो जाएगा, वो भी आपको ध्यान में रखना है। तो गाइज आज की वीडियो में इतना था। तीनों स्टॉक बहुत अच्छे हैं, लेकिन डिसिप्लिन के साथ आपको ट्रेड करना पड़ेगा। और जो लोग ने ऑप्शन सेलिंग सीखना चाहते हो तो ये वीडियो देखोगे। मैं क्या करूँगा अभी हर मतलब वीक में एक अच्छे से ऐसे वीकली चार्ट के ऊपर कोई स्ट्रेटजी लेके आऊँगा और मैं आपको बताऊंगा। अगर आपको ठीक लगे तो आप बाय कर सकते हो, मतलब स्ट्रेटजी अप्लाई कर सकते हो, अदरवाइज उसको स्किप भी कर सकते हो। ऐसा ज़रूरी नहीं कि मैंने बोला तो आपको करना ही है, लेकिन जो लोग को नॉलेज है ऑप्शन का वो लोग वीडियो पूरा देख सकते हैं तो उनको समझ में आ जाएगा। और उसके अलावा टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हो, चालू मार्केट में भी अच्छे अच्छे ट्रेड देता रहता हूँ। आपको पता होगा अपने मल्टी बैगर स्टॉक हर सैटरडे को देते हैं, तो उसमें एक नवीन फ्लोराइन था, आपको पता होगा 4370 पे ओपन प्राइस पे बाई बोला था, तो स्टॉक में देखोगे तो अभी कितना चार हज़ार सात सौ नब्बे के आसपास ट्रेड कर रहा है, वो भी दो दिन में। तो आप रिटर्न भी कैलकुलेट कर सकते हो कि कितना अच्छे रिटर्न मल्टी बैगर स्टॉक भी देते हैं। तो अपने आप चैनल करके सब्सक्राइब करके रखोगे तो सारे जो अपने प्लेलिस्ट है, जैसे कि ऑप्शन सेलिंग का आज बनाया है मैंने, उसके बाद मल्टी बैगर्स का है, स्विंग ट्रेडिंग का है, तो वो सब बहुत हेल्पफुल होंगे। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके जा सकते हो। Thank you, bye bye, take care. कल मिलते हैं नए वीडियो में। Bye bye, take care.